नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए Sunday Coment Box में। गाइज आज मैं फिर से हाजिर हुआ हूं आपके पूछे गए सवालों के जवाब लेकर। तो गाइज वीडियो पसंद आने पर लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए गाइज ज्यादा बातें ना करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। पहला कमेंट है श्याम मनुगदे, सर जी नमस्ते। नमस्ते भैया, मैंने कल एक मादा चार बच्चे लाए थे, एक बच्चा आज मर गया, लेकिन बच्चा खाता था और माँ का दूध भी पी रहा था, अचानक कैसे मरा? प्लीज रिप्लाई दीजिए रविवार को। तो देखिए भाई, खरगोश के बच्चों के मरने का काफी सारा रीजन हो सकता है। उसे नई जगह और खान पान को लेकर भी कोई प्रॉब्लम हो गया होगा या ठंड वगैरह लग गया होगा, क्योंकि आपके बताने के हिसाब से बच्चे अभी 30 से 35 दिन के हुए होंगे। और गाइज खरगोश के बच्चों के मरने के क्या क्या कारण हो सकते हैं, इस पर भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जेनिफा, सर मेरा खरगोश दो महीने से ज्यादा मादा खरगोश मीटिंग नहीं कर रहा है और काट रहा है, Sunday Coment Box. तो भाई आप उसे कुछ एक या दो महीने लगातार अलग करके रखिए और नर खरगोश को उससे दूर ही रखिए। उसके बाद आप मीटिंग के लिए उसे नर खरगोश के पास ले जाएं, वो हंड्रेड परसेंट मीटिंग भी करेगी और प्रेग्नेंट भी होगी। Next question Sanjay Bhati, sir हमारी rabbit प्रेग्नेंट नहीं हो रही है, रिप्लाई Sunday Coment Box. तो भाई उसके प्रेग्नेंट ना होने के कई कारण हो सकते हैं, मैं कुछ बेसिक कारणों को फटाफट बता देता हूं, जैसे उसका उम्र कम होना या उसका मीटिंग उससे काफी छोटे नर खरगोश से करवाना या नर खरगोश में कोई कमी होना या सक्सेसफुल मीटिंग ना हो पाना और मादा खरगोश के हीट पर ना होना, इसी तरह के तमाम रीजन हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन शमशेर राणा, भाई मेरे खरगोश ने बीस दिन पहले बाल उतारे थे, अभी तक बच्चे नहीं दिए और ना दोबारा बाल उतारे। तो देखिए प्रेग्नेंट हो जाने के बाद कभी-कभी बहुत सी मादा खरगोश एक हफ्ते के बाद ही बाल नोचने लगती हैं, लेकिन वो बच्चे देती हैं बत्तीस दिन की प्रेगनेंसी पूरी हो जाने पर ही। तो आप बिना टेंशन लिए बत्तीस दिन का वेट कर लीजिए, वो बच्चे डिलीवर जरूर करेगी अगर प्रेग्नेंट होगी तो, वरना वो फॉल्स प्रेगनेंसी का शिकार भी हो सकती है। Next question MD Rehan Ansari Ansari, भाई मैं तो सुना हूँ कि खरगोश चूहे को मार देती है, लेकिन आप बोल रहे हो चूहे से खरगोश को खतरा है, प्लीज इस पर भी वीडियो बना दे, मेरा कंफ्यूज दूर हो जाएगा। तो भाई खरगोश के एक से लेकर चालीस दिन के बच्चों को चूहों से हमेशा खतरा बना रहता है। अगर आप उन्हें चूहों से नहीं बचाएंगे तो चूहे छोटे बच्चों को हंड्रेड परसेंट नुकसान पहुंचा देंगे। और अगर आपके पास एक या दो एडल्ट rabbit है और वहाँ बहुत ज़्यादा चूहे आते जाते हैं, तब वो उन्हें भी पचासी परसेंट तक नुकसान पहुँचा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोस रहमान, क्या ठंड में अपने rabbit को नहला सकते हैं? तो भाई इसका आंसर है बिल्कुल नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन राहुल साहनी, भाई मेरा rabbit चार बच्चे दिया मगर वो उसके बाद मीटिंग नहीं कर रही है, please reply Sunday comment box. तो भाई आप उसे एक से दो महीने का गैप दे दीजिए और उसे नर खरगोश से अलग रखिए, जिससे वो पूरी तरह से हीट पर आने लगेगी और मीटिंग भी करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन बोस रहमान, सर मेरा rabbit पानी नहीं पी रहा है, क्या करें? आज चूने जैसा पेशाब कर रहा है, बहुत परेशान हूँ, please reply to Sunday comment box. तो भाई आप उसे नरम चारा देना थोड़ा कम कर दीजिए और ड्राई फीड ज़्यादा दीजिए, डेफिनेटली वो पानी पीने लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हनुमान नायक, खरगोश को गैस की प्रॉब्लम हो या मरोड़े हो तो क्या करें, इस पर वीडियो बनाएं या फिर संडे को रिप्लाई दीजिए। तो भाई आप अपने rabbit को बहुत ज़्यादा नरम चारा या फल वगैरह ना खिलाएं, चावल दाल सब्जी या तेल मसाले से बनी हुई चीज़ें भी ना खिलाएं।
और अगर आपके खरगोश को गैस या मरोड़ों की प्रॉब्लम हो गई है तब आप उसे अपने नज़दीकी वेट डॉक्टर को एक बार ज़रूर दिखा लें। और अगर आप घर पर उसका इलाज करना चाहते हैं तो आप मेरे इंस्टाग्राम पर डीएम करें, मैं आपको वहां डिटेल में बता दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनोज बिस्ता, खरगोश को कितना टाइम मेल खरगोश के पास रखना है मीटिंग के लिए? तो भाई अगर आपके पास नर मादा खरगोश है तो आप उन्हें मीटिंग के लिए चार से पाँच दिन तक एक साथ रख सकते हैं। वैसे एक ही सक्सेसफुल फॉल ऑफ में मादा खरगोश प्रेग्नेंट हो जाती है। Next question, Guddu Kumar, sir मेरा खरगोश खाना नहीं खा रहा है, क्या करें? Sunday Coment Box में रिप्लाई कर दीजिएगा। तो भाई उसके खाना ना खाने के काफ़ी सारे रीजन हो सकते हैं, एक बार आप उसे किसी अच्छे वेट डॉक्टर को जरूर दिखा लो। और ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमें हमारे इंस्टाग्राम पर डीएम कर सकते हैं। Next question, Shikha Srivastava, rabbit की पोटी की जगह से बदबू के कारण क्या है? तो इसका आंसर है बहुत ज़्यादा नरम चारा खाना या गलत diet. Next question, K S gamer, भाई मेरा खरगोश को अट्ठाईस दिन हो गया, वह कब बच्चा देगा? तो भाई इसका आंसर है बत्तीस दिन की प्रेगनेंसी पूरी हो जाने पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, शेख अयूब, भाई मेरे पास भी है खरगोश, मगर यार मेरी मादा खरगोश दूध नहीं पिलाती, इसलिए यार मैं बहुत परेशान हूँ, टेंशन में रहता हूँ। इससे पहले भी चार बच्चों को जन्म दी थी, मगर वो तीन दिन में ही मर गए, अभी और चार दी है मगर दूध नहीं पिलाती है। तो भाई आप टेंशन जरा भी मत लीजिए, आप उसे अच्छे से दूध जनरेट करने वाली चीज़ें खिलाइए पिलाइए, और अगर वो दूध नहीं पिलाती है तब आप उसे पकड़कर बच्चों को दूध पिलाइए। और अधिक जानकारी के लिए आप मेरे इंस्टाग्राम पर डीएम कीजिए, मैं वहां आपको डिटेल्स में बताऊंगा कि आपको कैसे क्या क्या करना है। Next question, Armaan Khan, sir मेरी rabbit ने आज बच्चे दिए हैं, मैं क्या उनको पकड़ सकता हूं? Please reply. तो भाई बहुत ज़रूरी होने पर ही बच्चों को पकड़ें या टच करें, वरना ना ही पकड़ेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑल टाइम मस्ती, मेरे खरगोश का बाल बहुत घना है, बट हाथ पड़ने पर बहुत बाल निकल रहा है, क्या करें? बहुत साफ सफाई में रहता है, व्हाइट है। देखिए आपको जरा भी टेंशन नहीं लेना है, बस आप अभी डेली उसके बालों में कंघी करें और हो सके तो कोकोनट ऑयल भी लगा सकती हैं। और साल में एक दो बार खरगोश के बाल कुदरती तौर पर भी झड़ते हैं, लेकिन फिर कुछ दिन बाद वो वापस आ जाते हैं, इसलिए आपको जरा भी टेंशन नहीं लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उमैद अली, मेरा खरगोश ना ही मोटा हो रहा है, ना ही खाता है, ना ही बड़ा हो रहा है, जितना है उतने का उतना ही है, ऐसा क्या करें कि वो स्ट्रांग हो जाए? Please reply. तो भाई आप सिर्फ उसे 80 परसेंट हरी घास और हे दीजिए और 20 परसेंट में फल, सब्जियां, हरी पत्तियां, पैलेट्स, ड्राई फीड, पानी, थोड़ा कैल्शियम वगैरह भी आप उसे देते रहिए, वो स्ट्रांग हो जाएगा। और अगर वो नर खरगोश है तो बहुत से नर खरगोश बहुत ज़्यादा मोटे नहीं होते हैं। और अधिक जानकारी के लिए आप हमें हमारे इंस्टाग्राम पर डीएम कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ईशानी सिंह, मेरे rabbit ने अपना नाखून में चोट लगा ली है, नाखून के पास से ब्लड आ रहा है, क्या करें? प्लीज़ बताएं। तो आप सबसे पहले जहां से ब्लड आ रहा है उस जगह को अच्छे से पकड़ लीजिए जिससे ब्लड ना आए, और आप किसी भी डॉक्टर से पट्टी यानी ट्रीटमेंट वगैरह करवा लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, ए के कुमार, भाई एक क्वेश्चन पूछना है मुझे आपसे कि खरगोश को गुदा हुआ आटा खिला सकते हैं या नहीं? गुथा हुआ आटा खिलाने से कोई खराबी तो नहीं आएगी प्लीज? तो देखिए आप सबको तो अच्छे से पता ही है कि खरगोश कभी भी वोमिट यानी उल्टी नहीं कर पाते हैं, वो जो भी खाते हैं उन्हें उसे हजम करके ही बाहर निकालना पड़ता है। ऐसे में अगर आप उसे गुथा हुआ आटा खिलाएंगे तो वो उसे अपने सामने के दांतों से ही खाते हैं, जिससे उसके गले में फंस सकता है और आटा पेट में ज्यादा फूलता भी है। इसलिए अगर आप आटा खिलाना चाहते हैं तो उसे ड्राई फीड में, दलिया वगैरह में मिलाकर खिला सकते हैं। सिर्फ गुथा हुआ आटा ना खिलाएं, वरना प्रॉब्लम होने का चांस 95% तक बना रहेगा। Next question Aditya Mandal, sir ji rabbit को धान का भूसा खिला सकता हूं क्या? तो भाई अगर आपका rabbit खाता है तो आप खिला सकते हो, बट बहुत ज्यादा नहीं खिलाना है, बस लिटिल अमाउंट में ही देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन लालू राठौर, भाई मेरे पास दो rabbit थे और एक rabbit को तो कुत्ते ने पकड़ लिया था, लेकिन वो मर गया और मेरे पास एक rabbit बचा है, वो खा के सो जाती है, वो प्रेग्नेंट है क्या? खेलती कुत्ती भी नहीं है हमारी rabbit. तो भाई वो प्रेग्नेंट हो सकती है, बट अभी वो थोड़ी डर गई है, आप उसे ज्यादा से ज्यादा टाइम देने की कोशिश करें। नेक्स्ट क्वेश्चन आलोक शर्मा, सर मेरे खरगोश के रूम में नमी रहता है, इसका कोई उपाय बता दें प्लीज। तो भाई आप उस रूम में दोपहर को जब धूप वगैरह निकला हो तब सभी खरगोशों को बाहर निकालकर थोड़ी थोड़ी जगह पर लकड़ी या अलाव जलाकर रख दें, जिससे उस रूम की नमी कम से कम एक हफ्ते के लिए तो गायब हो ही जाएगी। और आप वहां जूट की बोरी या कंबल वगैरह बिछाकर या फिर पैरा डालकर rabbit को उसी पर रखें और बराबर साफ सफाई करते रहें। आपको हफ्ते में जरूर एक बार रूम के अंदर थोड़ी थोड़ी जगह पर अलाव जलाना जरूरी है, जिससे कि वहाँ की नमी आसानी से दूर हो जाए और आपके सभी rabbit ठंड लगने से बचे रहें, क्योंकि rabbit को नमी से बचाना ठंड में बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन फॉरएवर, खरगोश किस मौसम में बच्चे देती है? तो इसका आंसर है सभी मौसम में, बट आपको खुद ही ये सुनिश्चित करना है कि आपको बच्चे किस मौसम में लेने हैं, क्योंकि rabbit से बहुत ज्यादा ठंड के मौसम में या बहुत ज्यादा गर्मी का मौसम होने पर बच्चे नहीं लेना चाहिए, वरना प्रेग्नेंट rabbit और उसके होने वाले बच्चे दोनों को प्रॉब्लम हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन rabbit प्लानर, हमारा rabbit पानी नहीं पीता है, क्या करें? तो भाई इस टॉपिक पर मैंने न्यू वीडियो अभी कुछ ही दिन पहले बनाया है और डिटेल में मैंने उसमें बताया भी है, आप मेरे चैनल पर जाकर देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन मिहिर तिवारी, भाई मेरी फीमेल rabbit एक बार मीटिंग किया था तो क्या वो एक बार में प्रेग्नेंट होती है? तो भाई इसका आंसर है यस, एक ही फॉल में मादा खरगोश प्रेग्नेंट हो सकती है, बस मीटिंग सक्सेसफुल होना चाहिए। Next question Sushil Kumar, male rabbit के दांत बढ़ गए हैं, कुछ खा पी नहीं पा रहा है, क्या करें इस सिचुएशन में? तो भाई बढ़े हुए दांत का सिर्फ एक ही इलाज है कि उसे कटवा देना चाहिए, वरना बढ़ा हुआ दांत किसी दवा वगैरह से साइज में नहीं आएगा। और गाइज वीडियो पसंद आने पर लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए गाइज मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।